चलिए तो आज बनाते हैं बड़े वाले चने की सब्ज़ी, यानी कि जिसे हम काबुली चना बोलते हैं। इसकी भी सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। और मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊँगी इसे और बहुत ही स्वादिष्ट बनाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने काबुली चने को रात में ही भीगने के लिए छोड़ दिया था और ये बहुत ही अच्छे तरीके से भीग चुका है, यानी कि फूल चुका है। साथ में दो चार दाना ये काला चना भी है, पर कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने कुकर लिया है, क्योंकि मैं आज इसे कुकर में बनाऊँगी। तो इस तरीके से मैं कुकर में डाल दिया है चने को और इसे फैला दी हूँ इसमें। और साथ में मैंने छोटे छोटे तीन टमाटर लिया है और दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और यहाँ पे तीन मैंने सूखा लाल मिर्च लिया है। आधा मतलब साइज़ का बे लीव है और थोड़ा सा मैंने एक चम्मच करीब काली मिर्च लिया है, एक स्टार है और एक इंच का करीब ये दालचीनी का टुकड़ा है और दो छोटी इलायची है हरी वाली। और साथ में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ पानी और पानी हम इतना डालेंगे कि चना जो है ना वो डूब जाए, बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है। और साथ में मैं यहाँ पे हल्दी को डाल रही हूँ क्योंकि ये काला हो जाएगा, इसलिए हल्दी से थोड़ा कलर भी अच्छा आएगा और काला भी नहीं पड़ेगा। तो साथ में मैंने यहाँ पे ढक्कन लगा दिया है और ढक्कन लगा के तीन से चार सीटी लगाया है। और तीन से चार सीटी के बाद मैं अभी ढक्कन निकाल रही हूँ और मैंने यहाँ पे देखिए ढक्कन जब निकाला तो ये बहुत अच्छे तरीके से पक गया है। मैंने देखिए यहाँ पे चेक भी किया है और साथ में ये सब जो है अनियन और टमाटर वगैरह ये भी पक चुका है। तो इस तरीके से मैं एक प्लेट में सेपरेट इसको निकाल लूँगी और इसे ठंडा होने दूँगी और ठंडा होने के बाद इसे बारीक पीस लूँगी, यानी कि इसका पेस्ट बना लूँगी। तो देखिए यहाँ पे और तेज़पात को मैं निकाल के अभी फेंक दूँगी क्योंकि इसका जो काम था फ्लेवर वगैरह वो हो गया, तो अभी हम उसको निकाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने रेड चिली वगैरह जो था हरी इलायची उसको भी निकाल लिया है और सबको पीसूँगी अभी ठंडा होने के बाद। और यहाँ पे देखिए और इस तरीके से आप बनाइएगा ना, बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही स्वादिष्ट बन जाता है और सबको बहुत ही पसंद आएगा। इस तरीके से आप बनाइएगा एक बार। तो यहाँ पे मैं देखिए कढ़ाई चढ़ा ली हूँ और तेल जब गर्म हो गया तो मैंने हींग डाला है और दो सूखी लाल मिर्च और थोड़ा सा जीरा। आप जब ग्रेवी वाला मसालेदार कुछ सब्ज़ी बना रहे हैं ना तो हींग को ज़रूर डालिएगा, क्योंकि हींग मतलब पाचन शक्ति के लिए बहुत ही अच्छा होता है, एसिडिटी वगैरह के लिए। तो जो देखिए हींग डालने के बाद यहाँ पे गोल्डन ब्राउन हो चुका था। उसके बाद मैं थोड़ा सा कूटा हुआ जिंजर और गार्लिक डाल दी थी और जस्ट उसको चला के मैंने प्याज भी डाल दिया है। एक प्याज था मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ और प्याज को भी जस्ट चला के मैंने पीसा हुआ पेस्ट डाल दिया। और अभी यहाँ पे सूखे जितने भी मसाले हैं ना उसको डाल देना है, यानी धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, जिंजर गार्लिक का पेस्ट है और साथ में कश्मीरी रेड चिली पाउडर मैंने थोड़ा ज़्यादा करके डाला है क्योंकि कलर अच्छा आएगा। और साथ में मैं चिकन मसाला डाली हूँ, आपके पास छोला वगैरह का मसाला होगा तो आप डाल सकते हैं।
और साथ में मैं यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक भी डाल दी हूँ और इसे बहुत अच्छे तरीके से अभी मिक्स कर देंगे और मसाले को पकाएँगे। तो मसाले को अभी थोड़ा ग्रेवी टाइप का है, इसमें पानी बहुत ज़्यादा है तो ढक के मैं पाँच से छः मिनट इसको पकाई हूँ। और पाँच छः मिनट के बाद देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है और मसाला का कलर भी चेंज हो गया है और लगभग ये बहुत अच्छे तरीके से पक चुका है। देखिए देख के ही पता चल रहा है। तो हमें अभी क्या करना है कि जो आ, मतलब जार में पानी था ना, पानी डाल के थोड़ा सा मसाले को ढीला कर लेना है। उसके बाद मैंने जो बॉयल करके चना रखा है ना, उसको धीरे धीरे करके अभी हमें डालना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने पहले थोड़ा सा धीरे धीरे करके डाला है, लेकिन बाद में मैंने कुकर सारा इसमें मतलब डाल दिया है कुकर से ही और इसे मिक्स कर देना है, क्योंकि देखिए हमें इसे बहुत नहीं पकाना है, क्योंकि चना तो पहले से ही पका हुआ है, बस जो मसाला वगैरह है ये इसमें मिक्स हो जाए। तो इसको मिक्स करके और मैंने यहाँ पे देखिए ढक्कन को लगा देना है। इस तरीके से मैंने ढक्कन को लगाया और पाँच छः मिनट के लिए फिर से इसको पकने दिया, क्योंकि जो फ्लेवर वगैरह है ना आपस में मसाला वगैरह मिल जाए। और ये देखिए देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है और ये आपका छोला रेडी हो चुका है। आप इस प्रोसेस से ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही आसान तरीका है बनाने का। तो मैं इस तरीके से बहुत बार बनाई हूँ और इस तरीके से भी बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। मैंने ग्रेवी वगैरह सब चेक कर लिया, बहुत ही अच्छा है। देखिए ग्रेवी वगैरह तो आप अपने अनुसार से भी रख सकते हैं, कम ज़्यादा। तो चलिए यहाँ पे देखिए रेडी हो गया। आप इसे पराठे के साथ, राइस के साथ, जिस किसी के साथ भी खाना चाहें ये खा सकते हैं। बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं इसी तरीके से आसान आसान सी रेसिपी लेके आऊँगी।